हलो एंड वेलकम टू मैगनेट ब्रेंज हिंदी में हूँ आपका दोस्त और आपका होस्ट अनिल पाटिजार दोस्तो आज की सेशन में हम लोग क्या बात करने वाले हैं सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि मैगनेट ब्रेंज से कैसा प्लेटफॉर्म है जो आपको स चाहें तो हमारी website magnetbrins.com या फिर हमारे YouTube चैनल पर जाकर के इन सभी वीडियो का आनंद भी उठा सकते हैं दोस्तों आज किस लेक्चर में हम लोग क्या बात करने वाले हैं कक्षा आटवी के सामाजिक विज्ञान गंद्रगत जैसा कि आप जानते हैं हमारा विशह है इतिहा और इतिहास में आज हम लोग चुरू करने वाले हैं चैप्टर नंबर एट चैप्टर नंबर एट का नाम क्या है महिलाये एवं जाती एवं सुधार तो महिलाये जाती एवं सुधार यह हमारा चैप्टर का नाम है मतलब महिलाओं की स्थती में क्या सुधार आया पुराने की चर्चा भी करेंगे जिन्होंने महिलाओं के लिए और जातिकत भेद्भाव से संबंदित बहुत सारे समाजों की स्थापना की बहुत सारे अपने विचार प्रस्तुत किये तो आज करें तापिक है वह है महिलाओं की इस्थती क्या थी और क्या है और साथ इसाथ जाती भे महिलाओं की सितिकी बात करें तो क्या आपने कभी सोचा एक science दिमाग में हूटता है कि क्या आपने कभी सोचा है कि दो सो साल पहले आज से 200 साल पहले बच्चों की जिन्दगी केसी रही होगी हम बबात महिलाओं की करें लेकिर बच्चों से शुरुवात कर लाते हैं consistent 200 साल पहले बच्चों की जिन्दगी कैसी रही होकी आजकल लड़की उसकूल जाती हैं लड़कों के लड़के स्कूल जाती के साथ पड़ती हैं किसी भी जाती समुधाई के व्यक्ती से शादी तक कर सकती यहां तक भी परदिबंद हटा दिये गये हैं विध्वाएं दोबार दोबारा शादी है बिच्ट cherry के हो जाता है महिलाए वोट भी डाल सकती है चुनाव भी लड़ सकती यहां तक की देश के प्रधान मंतरी राश्पती भी बन सकती है तो दोस्तों यह सब बदलाओ जो है वो अब देखने को मिल रहें लेकिन फर्स करो 200 साल पहले क्या होगा यह सोचने वाली बात है 200 साल पहले हालात बहु अनंद उठा रही है मतलब यह कि जो अधिकार दिया गया उसका पूरा-परा लाब ले रही है जैसा कह सकते कि आज की तारिक में वो समस्या नहीं रही जो पहले थी 200 साल पहले की बात करे तो बिलकुल हालात भिन्नत है बच्चों की जो शादी होती थी वह बहुत कम उम्र म कर दी गई है लीगली जो है शादी की उम्र कर दी है तो पहले बच्चों की शादी हुआ करती थी और कम उम्र में हो जाती थी माता पिता ही करते थे किस से शादी करना है नहीं करना आज की तारिक में बच्चे खुदी कर सकते जैसे कि हमने पढ़ा विदा विद्वा महिला विद्वा महिलाओं से उमीद की जाती थी कि वे अपने पती की चिता पर के साथ जिन्दा जल जाए बना पहले कि लोग पता नहीं यह से क्यों सोचते थे पती नहीं होने पर पतनी का जीवन नश्ट हो जाता ऐसा उनके विचारत हैं कौन सी किताब में लिखा था कि पती नहीं होगा तो चिता में जल जाएगा यह प्रथा भारत में बहुत ही खराब थी अलाकि बाद में अटारा सो उन्तीश में लाड विलियम बेंटिंग और सेना में भरती होते थे तो युद्ध होते थे बहुत सारे सेनिक की डेथ होई जाती थी अब इसे मुंकि महिलाओ को क्या होता आप सोचिएगा कितने क्योंकि पहले के रिकॉर्ड तो महर पास है भी नहीं कितनी महिलाओ ने आत्म दाहा किया होगा अपनी पती की चिता के ऊप सुधा मतलब उन महिलाओ को सदाचारी महिला जाता था जो इस बात को माल लेती थी मतलब सदाचारी के नाम पर आप वेसे उनकी साथ कर लोगे संपत्तिय पर महिलाओं का कोई अधिकार जो थे वो बिल्कुल सीमित अधिकार थे यह नव के बराबर थे सिक्षा तक महिलाओं की प्राया कोई पहुच नहीं होती थी दो सो साल पहले की बात कर रहा हूं मैं आज तो आपने देख लिए आज तो क्या हाला थे मैक्सिमम टॉपर जो है हर एक फिल्ड में टॉपर जातर लड़कियों को यह आपने देखा है तो आजकल गर्ल्स जो है वो काफी ज्यादा हद तक जो है नॉमल जो है स्वतंतरता का पूरपरा लाब उठा रही है लेकिन पहले ऐसा नहीं था पहले उन्हें किसी प्रकार का को कि जातिया भेदभाव का प्रचलन कहां से आया हमारे देश में आज भी जातियत भेदभाव कहीं तक चलता है हुछ अबे चालू जालू है पुराने समय में यह बहुत पीकर परफा पुराने समय में शायद इस जातिवात को लोग अपने हुआ इतना ज्यौदा सीरियस थे कि यह सारे के सारे लोग सको फोलो भी करते fifteen सोच उस समय तो विरोधYU करते हों करते हो किजब तक लोग जागरुक नहीं हुए सब्सक्राइब नहीं हुए तक विरोध नहीं हुए तो जाती प्रथा लोग यहां पर बात करते हैं ब्राम्मन चत्री जो होते थे वह उची जातियों में कहे जाते थे सबसे उची जातिया जो होते थे ब्राम्मन चत्री को उची जातिया मना जाता था इसके बाद ब्राम्मन के बाद शत्री और चत्री के बाद आता था वेश्य का नंबर जिसमें व्या करना था ऊची जातिया निचले पाइदान पर खड़ी इन जाति लोगों को अचू AMY से भी मैना कर देती ती यानि यहां तक भी सुना है कि पर चैपडना भी गलत मानते थे कभी तो किसी जाती को तो देखना भर भी गलत मान देता तो यह ट्रेंड पहले था अचूत माना जाता था निचली जाती को ऊची जाती की लोग मानते थे लेकिन 19-20 वी सदी थी बदलाव का दोर क्योंकि 19-20 सदी में हमारा देश में अंग्रेजी शाषन चल रहा था इस 19-20 सदी म में अंग्रेजी में बहुत सारे सुधारवादी आंदोलन हुए जिन्घों ने बोला कि अंग्रेज्ट करते हैं अगल इतनी हलोशना हम लोग इतना विडोम हमारी जातीगत विवस्ता के लिएथा तो आज लोगों ने विद्रोग किया सुधारवादी आंदोलन चला है। और 19-20 सदी के दुरान इनमें बहुत सारे काइदे कानून और नजरिये दिरे-दिरे बदलते गए ने-ने काइदे कानून आए जैसे सती प्रथा का निशेद कर दिया गया बाल विवाह का निशेद कर दिया गया विद्वा पुनर विवाह को शुरू कर दिया गया ऐसे पुर ही होगा उसमें तो इस तरहकार हमारा जो आज का लेक्श्चर था वो छोटा साथ उसमें यह बात कहीं गई है के वलकि महिलाओं की स्थिपहले क्या थी और अब क्या है और जातीगत विवस्ता क्या थी इसके बरेमें ने चर्चा की हैं दोस्तों अगर आपको हमारे वीडियो सिक्वेस्ग के नहीं मिल रहे तो घबराने की जरूत नहीं है क्योंकि मैगनेट ब्रेंज आप लोग लेकर के आया है एक दूसरा विकल्प जोसका नाम है मैगनेट ब्रेंज डॉट को आप चाहें तो हमारी वैबसाइट मैगनेट बीन डाट कॉम पर जा सकते जहां आपको मिलेगा इंडियास नंबर वन हंडिट परसंट फ्री ओनलाइन एजुकेशनल प्लेटफॉर्म दोस्तों यह ओनलाइन एजुकेशनल प्लेटफॉर्म आपको क्या प्रोवाइट करता है यह आपको प्रोवाइट करता है तो अपने टॉप कोर्सेस को एक्स्प्ल वैसे ही आपने अपने क्लास एट को सेलेक्ट किया गया किया आपके सामने आजाएंगे आपके सारे चहते टीचर जो आपको गक्षा आठवी पढ़ाने वाले हैं अब आपको तरह करना है कि कौन सा सब्जेक्ट आपको पढ़ना है जो भी सब्जेक्ट आपको पढ़ना है हर सब्जेक से संबंदित सारे लक्टर वह भी सीक्वेंस वाइज आपके सामने आ जाएंगे वाच ओल वीडियों में के रूप में अब आप इसमें से किसी भी चैप्टर को आसानी से पढ़ सकते हैं जिस भी चैप्टर को या जिस भी लक्टर को पढ़ना है उस पर बस करिए क् अपने वीडियो देख सकते हैं इस प्रकर आप अपने नोट भी बना सकते हैं और साथ ही साथ अपनी कक्षा में टॉप भी कर सकते हैं तो दोस्तों मैगनेट ब्रेंस आप लोगों के लिए लेकर के आया है 100% मुक्षिक्षा जो क्लास 7 से क्लास 12 तक के सभी विध्यारतियो को फ्री आप कॉस्ट हिंदी और अंग्रेजी माध्यम में दी जाती है दोस्तों अगर आपको हमारे वीडियो लग रहे हैं बहुत अच्छे तो प्लीज कॉमेंट सेक्षन में लिख करके जरूर बताए और साथ ही साथ हमारे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ब